हेलो एवरीवन, दोस्तों आप सभी का स्वागत है आज के वीकली करंट अफेयर सेशन में, जिसमें हम पिछले हफ्ता ये जो दोस्तों पूरा का पूरा निकला है इसके जो है weekly current affair session, MCQ सब कुछ पढ़ेंगे। दोस्तों ये क्लास जो है रिकॉर्डेड है और आप सभी को पता है दोस्तों जो है इसको आप जरूर देखें, क्योंकि अगर आपने पांचों दिन क्लास लगाई है और छठे दिन के भी करंट अफेयर इसमें इंक्लूडेड ही हैं तो दोस्तों डेफिनेटली आपका पूरा का पूरा हफ्ते का जो करंट अफेयर है वो रिवीजन अच्छे से वो हो जाएगा। तो शुरू करते हैं आज का सेशन। दोस्तों इसमें जो है सबसे पहला जो सबसे पहले हम जो है एमसीक्यूज का सेशन लेकर आएंगे। तो पहला जो क्वेश्चन है वो ये है कि डेंगू के व्यापक प्रसार के कारण, दोस्तों हम डेंगू की बात कर रहे हैं और यहां पर डेंगू के प्रसार के कारण हाल ही में किस जो है दोस्तों देश ने अपने अपने वहां पर हेल्थ इमरजेंसी जो है दोस्तों वो डिक्लेयर की है। तो यहां पर जो है पेरू, नाइजी, नाइजर, नाइजीरिया, अर्जेंटीना या युगांडा। दोस्तों रिसेंटली यहां पर जो है बहुत बड़े स्तर पर डेंगू के केसेस फैले, जिसके कारण जो है दोस्तों ये जो कंट्री है जिसका नाम पेरू है, इसके द्वारा जो है ये इमरजेंसी जो है घोषित कर दी गई है। तो पहले का जो आंसर है दोस्तों, पहले क्वेश्चन का आंसर वो ए है, A is the correct answer. मैं बच्चों को यह भी बता दूं जिन्होंने शुरुआत ही की है, अभी ज्यादा टाइम नहीं हुआ, तो दोस्तों सबसे पहले अभी वीकली करंट अफेयर में हर रोज की तरह मैं आपको बहुत सारे जो है बहुत सारे जो एमसीक्यूज कराऊंगा और दोस्तों उसके बाद फिर हम जो है डिटेल डिटेल न्यूज भी पढ़ेंगे। जैसे ये आप देख सकते हैं डिटेल न्यूज को भी उसके बाद जो है हमने पढ़ना है। तो जैसे यही न्यूज जो हमने पढ़ी है, पेरू डिक्लेयर्स हेल्थ इमरजेंसी, तो दोस्तों इसके बारे में हम फिर विस्तार पूर्वक देखेंगे कि अगर हम बात करें इस 2024 के ही आठ हफ्तों की, तो इकतीस हजार से ज्यादा केसेस यहां पर आ चुके हैं और बड़े स्तर पर जो है दोस्तों यहां पर लोगों की मृत्यु भी हो रही है। और इसका बड़ा रीजन माना जा रहा है कि जो अल नीनो है उसकी वजह से लगातार मौसम में दोस्तों बदलाव आ रहा है, मच्छरों की जो अवेलेबिलिटी है या उनकी जो गिनती है बहुत ज्यादा बढ़ रही है, जिसके कारण डेंगू जो है बड़े स्तर पर यहां पर फैल रहा है। तो दोस्तों हर एक जो प्रश्न है आ, मतलब हमें इस तरह से पढ़ना है, मतलब एमसीक्यूज और फिर उसका एक्सप्लेनेशन है, ताकि बच्चे को जो है हर तरीके से समझ आ सके। जिन बच्चों को लगता है कि उन्होंने डिटेल नहीं देखना, वो सिर्फ और सिर्फ पहले का आधा हिस्सा जो है इसे देख सकते हैं। फिर दूसरा जो प्रश्न है, दूसरे प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। दूसरा प्रश्न है कि हाल ही में 2023 में दुनिया का सबसे कम दोस्तों प्रजनन दर कहां पर जो है दर्ज किया गया है, फर्टिलिटी रेट। फर्टिलिटी रेट का मतलब है दोस्तों वहां पर जितनी महिलाएं हैं उसके मुकाबले बच्चों की जो जन्म दर है उसके मुकाबले दोस्तों वो, क्योंकि कहीं पर यह भी प्रश्न आएगा कि सबसे कम बच्चों का जो जन्म है कहां पर हुआ, लेकिन यहां पर है कि फर्टिलिटी रेट दोस्तों जैसे हम बोलते हैं हजार जो है औरतों के पीछे कितने बच्चों का जन्म हुआ, तो इसका जो उत्तर है दोस्तों रिसेंटली ही ये समस्या जो है साउथ कोरिया में जो है देखने को मिली। ऐसा कहा जा रहा है कि दोस्तों जो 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 बढ़ती महंगाई और दोस्तों जो लगातार जो है लंबी उम्र तक जो है अपने आप को फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट ना जो है बनाना दोस्तों, क्योंकि जो है समय लग जाता है और थर्टीज तक जाके उससे भी कहीं बाद में जाके हैं जो लोग सक्सेसफुल हो पाते हैं और उस वजह से जो है लोग फर्टिलिटी की तरफ जन्म बच्चों बच्चे बच, अपनी फैमिली को एक्सटेंड नहीं करना चाहते। ये एक बड़ा रीजन माना गया है जिसकी वजह से यहाँ पर यह समस्या साउथ कोरिया में देखने को मिली है। फिर उसके बाद तीसरा जो प्रश्न है वो है कि हाल ही में ब्रिटेन के जो किंग चार्ल्स तीन हैं उन्होंने दोस्तों जो है नाइटहुड का प्राप्त करने वाले पहले भारतीय कौन हैं, तो उनसे यह प्राप्त करेंगे पहले भारतीय। और दोस्तों इनका जो नाम है सुनील भारती मित्तल है, आपको पता होगा एयरटेल के जो है ये ऑनर हैं एयरटेल कंपनी के। यहाँ पर मैं तस्वीर दिखा देता हूं। और जो है इसके अलावा हमने पढ़ा था कि जब भारत गुलाम था हमारे रविंद्रनाथ टैगोर रविंद्रनाथ रविंद्र नाथ टैगोर को भी, गुरुजी को भी मिला था 1915 में। हालांकि उन्होंने 1919 में दोस्तों ये जो अवार्ड है ये वापस जो है अंग्रेजी सरकार को लौटा दिया था जलियांवाले बाग की घटना के कारण। फिर उसके बाद फोर्थ जो क्वेश्चन है वो है हमारा कि पहला जो कंट्री है जिसने इंडिया के जन औषधि जो इनिशिएटिव है उसमें जो है वो शामिल होने वाला पहला देश बना है जन औषधि दोस्तों, जिसमें हम जो है जो दवाइयां हैं जो मेडिसिन हैं तो भाई उनको जो है दोस्तों सस्ते रेट्स के ऊपर है प्रोवाइड कर रहे हैं। और ये जो पहला देश हमारा जो इसमें सहयोगी बना है उसका जो आंसर है, आंसर इज मॉरिशस जो है। तो दोस्तों यहां पर सस्ती दवाइयां जेनरिक जो मेडिसिन हैं प्रोवाइड की जाएंगी। हर एक सरकारी हॉस्पिटल में ये दोस्तों जन औषधि केंद्र भी खुला हुआ है, आपने जरूर देखा होगा। इसके अलावा भारत में है दोस्तों जो अगर बात करते हैं जामनगर, वैसे तो जामनगर आजकल चर्चा में है, अंबानी के बेटे की शादी हो रही है उस वजह से भी। और दोस्तों वंतारा जो कि भारत का दुनिया का पहला इस तरह का एनिमल रेस्क्यू सेंटर है उस वजह से वहां पर वंतारा भी जो है इनिशिएटिव लिया है रिलायंस फाउंडेशन ने। लेकिन उसके अलावा जो है दोस्तों भारत में ये जो ट्रेडिशनल मेडिसिन सेंटर का जो हेडक्वार्टर है दुनिया का पहला, वो भी जामनगर में ही दो साल पहले टेड्रोस अधानोम जो कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के हेड हैं उनके द्वारा इसकी शुरुआत जो है वो की गई थी। फिर इसके बाद अगला प्रश्न है अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव। दोस्तों वैसे भारत में ये हर साल कुरुक्षेत्र में ही आयोजित किया जाता है, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हर साल अलग अलग कंट्री, तो इस साल दोस्तों इसका आयोजन जो है वो श्रीलंका में जो है किया जाएगा। श्रीलंका में नीलम पोकुना महिंदा राजपक्षे थिएटर, वहां पर इसका जो आयोजन है दोस्तों मार्च में, मतलब आज से लेकर तीन मार्च तक इसका आयोजन जो है वो किया जाना है। फिर भारत में तेंदुओं की स्थिति पर रिपोर्ट के अनुसार तेंदुओं की जो संख्या है सबसे अधिक दोस्तों जो है कहां दर्ज की गई है, तो इसका जो सही उत्तर है दोस्तों वो मध्य प्रदेश है। तेंदुओं की बात कर रहे हैं हम, लेपर्ड्स की, और मध्य प्रदेश में ही आपको पता है दोस्तों जो चीते थे जो कि हमने नामीबिया और साउथ अफ्रीका से मंगाए थे, वो भी कूनो नेशनल पार्क जो मध्य प्रदेश में है वहीं पर उनको छोड़ा था। और ये सारी कैट की अलग अलग प्रजातियां, इनकी संख्या लगातार मध्य प्रदेश में इंक्रीज हो रही है। मध्य प्रदेश दोस्तों जिसके जो जो मुख्यमंत्री हैं उनका नाम मोहन यादव है।
और जो है याद रखें रिसेंटली ही वहां पर जो है इलेक्शन हुए थे, 230 वहां पर विधानसभा की सीट्स हैं। फिर हाल ही में किसे वैश्विक जैन शांति राजदूत, दोस्तों ये हम बात कर रहे हैं ग्लोबल जैन पीस एम्बेसडर के तौर पे पुरस्कार जो है दिया गया। ये जो पुरस्कार है दोस्तों हमारे फॉरेन मिनिस्टर ने आचार्य लोकेश मुनि जी को जो है ये दोस्तों अर्पित किया है, उनको डेडिकेट किया है। ग्लोबल जैन पीस एम्बेसडर ये अवार्ड का नाम याद रखें और लोकेश मुनि जी को ये अवार्ड है दिया गया है। फिर अगला प्रश्न है कि इनमें से ये कुछ भारत के राज्यों का जो है नाम है, किस राज्य सरकार ने हाल ही में सरकारी और निजी संपत्ति दोनों को ही नुकसान पहुंचाने के लिए दंगाइयों को जिम्मेवार ठहराने के लिए एक विधेयक पेश करने की योजना बनाई है? तो दोस्तों जो भी सरकारी प्रॉपर्टी वहां पर डैमेज होगी, जिन लोगों द्वारा डैमेज की गई है उन्हीं के खाते में वो पैसा जो है जाएगा, मतलब वो पैसा उन्हीं को भरना होगा। और दोस्तों ये जो विधेयक है रिसेंटली ही उत्तराखंड सरकार ने जो है इसको लॉन्च किया है। उत्तराखंड के अलावा ऑलरेडी ये उत्तर प्रदेश, असम में ऑलरेडी पास हो भी चुका है। उत्तराखंड आजकल काफी चर्चा में रहता है, चाहे वो यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात हो, और अब दोस्तों हम बात कर रहे हैं इसकी कि भाई जो भी रिस्पॉन्सिबल है, जो दंगाई, उसको जो है उसका पैसा जो है वो पे करना पड़ेगा। फिर दूसरे राज्य स्तरीय सेकंड स्टेट लेवल शहरी समृद्धि उत्सव जो है दोस्तों ये त्रिपुरा की कैपिटल अगरतला में इसको जो है रिसेंटली ही जो है वो जो आयोजित जो है किया गया। और दोस्तों अगरतला और द इवेंट इसका फोकस है कि शहरों में जो लोग रहते हैं उनको ज्यादा से ज्यादा अपॉर्चुनिटीज मिले, दोस्तों वहां पर महिलाओं का सशक्तिकरण हो, जिस वजह से जो है भाई लोगों का वहां पर इकोनॉमिकल और सोशल जो है फ्रीडम से जो है रह सके। तो त्रिपुरा के जो मिनिस्टर हैं, उनके मुख्यमंत्री हैं माणिक सरकार, उन्होंने जो है इसको जो है लॉन्च किया, शहरी समृद्धि उत्सव जो है इसको नाम जो है वो दिया गया। फिर अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुस्लिम विवाह और तलाक पंजीकरण अधिनियम 1935 को निरस्त करने का निर्णय लिया है? तो इसका उत्तर है दोस्तों, जो उत्तर है दोस्तों असम। और असम ने जो है दोस्तों 1935 में पास हुए इसको जो है वो खत्म कर दिया है, जिससे कि 18 साल से छोटे जो लड़कियां हैं उनका जो विवाह है वो रजिस्टर, उसकी रजिस्ट्रेशन नहीं होगी। और अगर रजिस्ट्रेशन ही नहीं होगी तो दोस्तों अगर कोई ऐसी शादी होती है तो फिर उसका डाइवोर्स होना भी जो है वो मुश्किल हो जाएगा। तो इससे उम्मीद है कि 2026 तक इस कानून को पूरी तरह जो है असम में लागू कर दिया जाएगा। वहां के मुख्यमंत्री का नाम है हेमंत बिस्वा। फिर हम बात करेंगे होमोसेप एटम की, दोस्तों रिसेंटली चर्चा में था। और दोस्तों ये जो है एक रोबोट है जो कि अगर हम बात करें जो कि जो है पूरा का पूरा जो भी कचरा है दोस्तों और जो भी सीवरेज है उसको साफ कर सकेगा। इसका जो शुरुआत है या दोस्तों इसकी जो इनोवेशन है वो आईआईटी मद्रास के कुछ स्टूडेंट्स का एक इनिशिएटिव था जिसका नाम था सोलिनास। सोलिनास नाम के इस इनिशिएटिव द्वारा इस होमोसेप एटम जो जो दोस्तों ये जो रोबोट है उसका जो इन्वेंशन है रिसेंटली ही किया गया। आईआईटी मद्रास याद रखें, आज से तीन चार महीने पहले पढ़ा था, ये अपना एक कैंपस दोस्तों देश से बाहर मोजाम्बिक की सरकार के साथ मिलकर मोजाम्बिक में भी जो है खोलने वाले हैं। फिर अगला प्रश्न है, वंतारा की पहल जिसने हाल ही में समाचारों में देखा गया था किससे संबंधित है? तो ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं दोस्तों, एनिमल वेलफेयर से ये जुड़ा हुआ है। अनंत अंबानी जो रिलायंस फाउंडेशन का जो है डायरेक्टर है भाई, उसके द्वारा जो है इसकी शुरुआत की गई है, जिसमें एनिमल रेस्क्यू सेंटर होगा, जिसमें अलग-अलग हाथी, चीता, जो भी जानवर हैं उनको, उनकी हेल्थ को लेकर अगर उनको कोई समस्या हुई, कोई चोट लग गई, उनको जो है वहां पर हेल्थ केयर सारी फैसिलिटीज जो है वो दी जाएंगी। फिर उसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन है हमारा वो है अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन। हम बात कर रहे हैं इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन की, कि कार्यस्थल पर हिंसा और उत्पीड़न कन्वेंशन की पुष्टि करने वाला पहला एशियाई देश कौन सा है? तो दोस्तों अगर मैं बात करूं अब एशिया में तो पहला, लेकिन दोस्तों वर्ल्ड वाइड जो है दोस्तों अगर हम बात करें इसकी वर्ल्ड वाइड तो कई सारे देश, तीस से भी ज्यादा देश इसे जो है वो मान चुके हैं। तो भाई कन्वेंशन नंबर 190 के तहत जो फिलीपींस है दोस्तों, वायलेंस एंड हरासमेंट कन्वेंशन, जिसके तहत वर्क प्लेस पर अगर कोई ऐसी घटना घटती है तो उसके खिलाफ एक अहम या जो सख्त कदम जो है वो उठाया जा सकता है। तो ये एशिया में पहली बार हुआ है कि किसी कंट्री ने आईएलओ के कन्वेंशन नंबर 190 को जो है अपने देश में जो है वो इंप्लीमेंट वो किया है। कन्वेंशन नंबर 190 जरूर याद रखें, एग्जाम में पूछा जा सकता है। फिर हम बात करेंगे एफएटीएफ की दोस्तों, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, जो कि दुनिया में ब्लैक मनी को काउंटर, उसको जो है कंट्रोल करने के पर्पज से जिसका निर्माण किया गया था, इसके द्वारा रिसेंटली ही कौन से कंट्रीज को एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट, ग्रे लिस्ट का मतलब है कि वहां पर बड़े स्तर पर ब्लैक मनी को जो है टेररिज्म फंडिंग या किसी और गलत कामों के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है, तो दोस्तों ग्रे लिस्ट में जो है वो जो है वो निकाल दिया गया है। तो इसका आंसर डी है, मतलब यूएई, युगांडा, बारबाडोस, ये तीनों ही कंट्रीज पहले उसमें शामिल थे और अब इनको जो है उस लिस्ट से आई एफएटीएफ द्वारा जो है दोस्तों वो निकाल लिया गया है। फिर अगला जो प्रश्न है वो है भारत और जापान के बीच एक संयुक्त अभ्यास जिसका नाम है धर्मा गार्डियन। धर्मा गार्डियन कहां पर हुआ रिसेंटली ही? दोस्तों इसका जो सही उत्तर है और अगर हम बात करें वो है राजस्थान। राजस्थान में जो है इसका जो है रिसेंटली ही अभ्यास जो है वो किया गया। यहां पर मैं ये भी बता दूं, जब मैं बात करता हूं राजस्थान की ही, जैसलमेर में ही रिसेंटली ही भारतीय वायुसेना ने वायु शक्ति नाम का परीक्षण यहां पर किया। फिर दोस्तों मिलन नाम की एक नेवल एक्सरसाइज जिसमें दुनिया के इक्यावन देशों ने हिस्सा लिया, वह भारत के विशाखापट्टनम में आयोजित हुई। काठमांडू में दोस्तों जो है एक शांति प्रयास नामक, शांति प्रयास फोर नामक एक्सरसाइज हो रही है जिसमें भारत भी हिस्सा ले रहा है। और दोस्तों भारत और श्रीलंका, और इसके अलावा जो है अगर मैं बात करूं दोस्तों जो है शांति प्रयास जो है दोस्तों ये काठमांडू में, अब थोड़ा सा स्किप है, ये काठमांडू में है या फिर ये श्रीलंका में है, जहां पर भारत, श्रीलंका और मालदीव जो है तीनों ही उसमें हिस्सा जो है वो ले रहे हैं जी। फिर चलते हैं अगले प्रश्न पर। भारत के पहला गति शक्ति रिसर्च चेयर, दोस्तों गति शक्ति रिसर्च चेयर का मतलब है कि भारत के इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर इनोवेशंस, नई जो रिसर्च हैं उनको जो है और बड़े स्तर पर जो है आ, पूरे देश में फैलाया जा सके, उन रिसर्च का फायदा सभी लोगों को हो सके, इसको लेकर जो एक इंस्टीट्यूशंस, एक अलग से डिपार्टमेंट बनाया गया। और दोस्तों ये गति शक्ति रिसर्च जो सीट है, जो चेयर है, ये I M Shillong, Indian Institute of Management Shillong में इसकी शुरुआत जो है वो की गई थी। साथ ही साथ रिसेंटली ही दोस्तों भारत के जम्मू में जो कश्मीर, जम्मू कश्मीर, जम्मू में आईआईटी, आईआईएम और एम्स, ये तीनों बड़े संस्थान जो है उनका फाउंडेशन स्टोन जो है नरेंद्र मोदी जी ने रिसेंटली ही रखा था। फिर मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस 2024 जो है दोस्तों ये जो है रिसेंटली स्पेन के शहर बार्सिलोना बार्सिलोना में इसका आयोजन किया गया। यहाँ जिन बच्चों को थोड़ा कंफ्यूजन हो, कांग्रेस का मतलब यहां पर सिर्फ इकट्ठा होना है, कॉन्ग्रीगेट होना है। दोस्तों ये जो है किसी पार्टी का बात नहीं है, सिर्फ एक मीटिंग को जो है कांग्रेस जो है कहा गया है। तो बार्सिलोना में ये जो मीटिंग है रिसेंटली ही आयोजित हुई। फिर अत्तुकल पोंगल फेस्टिवल जो है दोस्तों ये रिसेंटली ही जो है केरला में इसका आयोजन किया गया और ये जो आयोजन है दोस्तों बड़ा महत्वपूर्ण है। महिलाएं जो हैं, अगर हम बात करें इस अत्तुकल जो टेम्पल है जिसको सबरीमाला ऑफ वुमेन्स भी कहा जाता है, तो केरला के में जो है दोस्तों जो इसको बड़े स्तर पर लोग सेलिब्रेट करते हैं और इसको जो है उत्कल पोंगल सेलिब्रेशन जो है वो कहा जाता है। फिर अगला जो प्रश्न है वो है भाई प्रधानमंत्री ने हाल ही में दो हाइब्रिड, हाइब्रिड का मतलब है कि उसको डीजल से भी और इलेक्ट्रिक दोस्तों जो है बैटरी से भी जो है इलेक्ट्रॉनिक जो है कटमरा, दोस्तों अगर हम बात करें कैटामरान वेसल्स, जिसमें एक का नाम है एमवी ग्रह और एक का नाम है एमवी निषादराज, इन दोनों को लॉन्च किया गया। तो दोनों को लॉन्च दोस्तों कहां पर किया गया? उत्तर प्रदेश में जो है इन दोनों को जो है यहां पर देख सकते हैं, निषाद राज और एमवी ग्रह, इन दोनों को जो है लॉन्च किया गया। दोनों ही हाइब्रिड इलेक्ट्रिक कैटरमैन वेसल्स हैं। फिर अगला जो प्रश्न है वो है भारत की सबसे बड़ी रक्षा उपकरण प्रदर्शनी, ये रिसेंटली ही महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र के दोस्तों पुणे में इसका आयोजन जो है सरकार द्वारा, डिफेंस मिनिस्ट्री द्वारा किया गया। महाराष्ट्र एमएसएमई डिफेंस जो है महाराष्ट्र शासन। फिर 2023 के लिए वैश्विक साइबर अपराध रिपोर्ट में भारत की रैंकिंग क्या थी? ये हम साइबर क्राइम्स की बात कर रहे हैं दोस्तों। इसमें भारत की जो रैंकिंग है वो रही एटीएथ, एटीएथ याद रखें। आज से कुछ टाइम पहले दोस्तों जब हेनले पासपोर्ट इंडेक्स आया था उसमें भी भारत की जो रैंकिंग है वो एटीएथ जो है वो कवर की गई थी। फिर हाल ही में स्पेस एक्स जो कि एलन मस्क की कंपनी है उसने 300 में फाल्कन 9 मिशन के तहत दोस्तों किस देश के उपग्रह जिसका नाम है मिराह पुथी 2 को लॉन्च किया।
तो कोई प्राइवेट जो है कंपनी है किसी देश के सैटेलाइट को लॉन्च करती है, फिलहाल तो ये चर्चा का केंद्र रहते ही है। दोस्तों ये जो मेरापुती टू है ये इंडोनेशिया का जो सैटेलाइट है जो कि स्पेस एक्स द्वारा जो है रिसेंटली ही लॉन्च किया गया। फिर जो वर्ल्ड बैंक की बात करेंगे उसकी पहली वुमेन जो है दोस्तों डायरेक्टर, किसके director? Global environment facility. Global environment facility अलग अलग से एक दोस्तों डिपार्टमेंट है जिसका मुख्य तौर पे काम है कि दुनिया भर में एनवायरमेंट से जुड़े जो प्रोजेक्ट्स हैं उनकी फंडिंग को लेकर जो है वो मुख्य तौर पे रहता है। और ये वुमेन डेवलपिंग कंट्री भारत से है, इनका जो नाम है वो है गीता बत्रा। यहाँ पर आप इनकी तस्वीर भी देख सकते हैं। खास बात है कि वर्ल्ड बैंक जो कि वॉशिंगटन में है उसके प्रेसिडेंट भी फिलहाल भारतीय हैं जिनका नाम अजय बांगा है। फिर देश का पहला वर्चुअल एटीएम है रिसेंटली ही दोस्तों पे मार्ट द्वारा जो है इसकी शुरुआत जो है वो की गई थी। फिर सफाई रोबोट होमोसेप एटम रिसेंट अभी हमने पढ़ा था दोस्तों, ये आईआईटी मद्रास द्वारा जो है विकसित किया गया, आपको बताया था। और जो है आईआईटी मद्रास का जो है एक जो जो स्टूडेंट का ग्रुप था जिसका इनिशिएटिव जिसका नाम था सोलिनास, उसके द्वारा जो है इसकी शुरुआत जो है वो की गई। फिर अगला प्रश्न है कि भाई स्तन कैंसर, ब्रेस्ट कैंसर जो है अर्ली स्टेजेस में ही डिटेक्ट किया जा सके, इसके लिए हरियाणा सरकार ने, इसका उत्तर हरियाणा है दोस्तों, एक नया प्रोग्राम जिसका नाम रखा है सवेरा, सवेरा नाम का जो प्रोग्राम है इसको जो है रिसेंटली ही लॉन्च किया। फिर केंद्रीय मंत्री जो अनुराग सिंह ठाकुर हैं, इन्होंने कहां पर जो है रिसेंटली ही एक फिल्म सर्टिफिकेशन फैसिलिटी ऑफिस, जहां पर फिल्म की सर्टिफिकेशन से जुड़े सारी फॉर्मेलिटीज जो अभी सिर्फ पुणे वगैरह में ही दोस्तों की जाती है, यहां पर भी अब की जा सकेगी। और जो है इसका जो सेंटर है दोस्तों चंडीगढ़ में इसकी जो शुरुआत है वो की है। यहाँ अनुराग ठाकुर जी देख रहे हैं और इसका एस्टेब्लिशमेंट है चंडीगढ़ में कर दिया है। चंडीगढ़ का जिक्र आपको सबको याद होगा, हमने पढ़ा था लेक के ऊपर, सुखना लेक के ऊपर जो है पिज्जा एटीएम, नॉर्थ इंडिया का पहला पिज्जा एटीएम भी जो है वो शुरू किया गया है। हाल ही में पहली अमेरिका भारत साइबर सुरक्षा पहल, दोस्तों ये जो साइबर सिक्योरिटी इनिशिएटिव है रिसेंटली ही पुणे में इसका जो आयोजन जो है वो किया गया था। फिर मोदी जी ने हाल ही में पहले मानव युक्त मिशन गगनयान के चारों पायलटों के नाम का खुलासा किया। तो दोस्तों ये जो खुलासा है ये कहां पर किया, तो ये दोस्तों केरला में जो तिरुवनंतपुरम है, तिरुवनंतपुरम के जो विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर, वहां पर इसका आयोजन जो है वो किया गया। साथ ही साथ याद रखें कि जो श्रीहरिकोटा में दोस्तों जो हमारा स्पेस पोर्ट है और उसका जो नाम है वो विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर है। और माफ कीजिए, इसका श्रीहरिकोटा में जो है उसका नाम जो है सतीश धवन स्पेस सेंटर है। सतीश धवन जो कि हमारे दोस्तों जो है बहुत ही हमारे जो इसरो के बहुत बड़े एक साइंटिस्ट थे, और ये विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर जो कि इसरो के फादर के रूप में भी जिन्हें हम जानते हैं, वहां पर जो है ये चारों के नाम जो है वो अनवेल किए गए। विश्व की पहली दोस्तों वैदिक क्लोक जो है रिसेंटली ही मध्य प्रदेश उज्जैन में इसको लॉन्च किया गया। अगर मैं बात करूं दोस्तों जिस जिसका जो टाइम पीरियड है सूर्य उदय से लेकर सूर्य अस्त तक, और अगर मैं पहले दिन के सूर्य उदय से अगले दिन के सूर्य उदय तक बात करूं तो उस हिसाब से 24 घंटों को जो है ये कैलकुलेट करती है जी। फिर उसके बाद नेक्स्ट को क्वेश्चन है, एफएटीएफ के नए अध्यक्ष के रूप में जो है दोस्तों ये मैक्सिको को जो है वो घोषित किया गया है। ये कंट्री वाइज है, पर्सन वाइज बात करें तो वहां भी एक भारतीय जिसका नाम है टी राजा कुमार है, उन टी राजा कुमार को ही दोस्तों जो है इसका चेयरमैन है वो बनाया गया है। फिर अगला प्रश्न है कि किशोर लड़कियों में अनीमिया को नियंत्रण करने के लिए मिशन उत्कर्ष पहल किसने शुरू की? Who has been recently launched Mission Utkarsh initiative, ताकि अनीमिया को कंट्रोल किया जा सके। दोस्तों अडोलसेंट का मतलब होता है कि जो 18 वर्ष से कम हो, तो इसका जो शुरुआत है हमारी वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट और आयुष मिनिस्ट्री, आयुष का मतलब है आयुर्वेदिक, यूनानी, सिद्धा और होम्योपैथिक, इस मिनिस्ट्री द्वारा जो है वो जो है वो लॉन्च किया गया एनीमिया मुक्त भारत। फिर अगला प्रश्न है, अडानी समूह ने हाल ही में दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा गोला बारूद और मिसाइल परिसर जो है ये दोस्तों उत्तर प्रदेश में जो है इसे लॉन्च किया गया। इसको नाम दिया गया था स्वरक्षा, और स्वरक्षा का मतलब है सेल्फ डिफेंस। और दोस्तों ये जो है लास्ट कुछ साल पहले जब हमने सर्जिकल स्ट्राइक किया था बालाकोट में, और उसको जो दोस्तों जो सिपाही थे उनको ये डेडिकेटेड है, और देश का पहला जो है साउथ एशिया का पहला इस तरह का इम्यूनाइजेशन एंड मिसाइल कॉम्प्लेक्स इसको नाम जो है वो दिया गया है। फिर नरेंद्र मोदी जी ने किस राज्य में पहले रेलवे स्टेशन की आधारशिला रखी? तो दोस्तों ये सिक्किम है, सिक्किम में पहला रेलवे स्टेशन। साथ ही साथ जो है इस हफ्ते गवर्नमेंट ने Amrit station scheme, Amrit station scheme जिसमें टोटल देश के पांच सौ तिरपन रेलवे स्टेशन को रेनोवेट किया जाएगा, इस स्कीम का भी जो है दोस्तों अनावरण जो है वो किया। फिर उसके बाद जो है बीडब्ल्यूएफ पैरा बैडमिंटन विश्व चैंपियनशिप कहां आयोजित की गई? तो इसका जो आंसर है वो थाईलैंड है जी, और थाईलैंड के पताया में इसका जो आयोजन जो है रिसेंटली ही वो किया गया। फिर जो बात करें ग्लोबल इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स में, इसका जो भारत में का जो रैंक है दोस्तों वो फोर्टी सेकंड है। नाम याद रखें, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स की हम जो है जिक्र कर रहे हैं। फिर देश के पहले लोकपाल के पद पर जो है किसे नियुक्त किया गया है? दोस्तों पीसी घोष ऑलरेडी यहां पर जो है टेम्परेरी स्तर पे यहां पर काम कर आ, आ, दोस्तों का, काम कर रहे थे, और अभी जो नए बनाए गए हैं उनका नाम है बी अजय मानिकराव। ये आप इनकी तस्वीर देख सकते हैं। दोस्तों जो लोकपाल है उसको सरकार द्वारा, सरकार में प्रधानमंत्री, leader of opposition, chief justice of India, तो दोस्तों जो है इनकी जो काउंसिल है उसके द्वारा सजेस्ट किया जाता है राष्ट्रपति जी को, और राष्ट्रपति जी ही इसे नियुक्त करते हैं। दोस्तों इनकी जो रिटायरमेंट एज सत्तर साल तक जो है किसी भी व्यक्ति को लोकपाल बनाया जा सकता है। फिर उसके बाद जो है वो है भाई स्वयं प्लस जो प्लेटफॉर्म है दोस्तों, ये जो प्लेटफॉर्म है जिसमें पोर्टल लॉन्च किया गया है, जिसमें बड़े सारे शिक्षाएं, जिसमें जो है दोस्तों जो नौकरी के जो या जो नए इन स्टार्टअप्स को लेकर जो है टेक्नोलॉजी को लेकर है, नए स्टार्टअप्स के बारे में जानकारी, जैसे स्पेस से जुड़ी टेक्नोलॉजी, सेमीकंडक्टर से जुड़ी टेक्नोलॉजी, इनके बारे में जो है विस्तार पूर्वक बच्चों को बताया जाएगा। तो ये रिसेंटली ही एजुकेशन मिनिस्ट्री द्वारा धर्मेंद्र प्रधान जी द्वारा जो है इसे लॉन्च जो है वो किया गया। Swayam plus unlocking your potential shaping your future जो है इसे हम बोलते हैं। फिर जॉन निकोल जिन्होंने 33 गेंदों में टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय में शतक बनाया, वो दोस्तों नामीबिया से जो है वो जुड़े हुए हैं, ये तस्वीरें देख सकते हैं। और नेपाल के खिलाफ जो है उन्होंने ये शतक जो है वो लगाया है और आज तक का ये क्रिकेट के इतिहास में सबसे फास्टेस्ट जो है वो शतक है। फिर भारतीय हॉकी के सीईओ पद से जो है दोस्तों एलेना नॉर्मन जो है इन्होंने इस्तीफा दे दिया। काफी लंबे समय से ये भारतीय हॉकी की चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर थी। फिर दिल्ली में आयोजित एशियन ट्रैक साइकिलिंग चैंपियनशिप में सबसे अधिक जो पदक हैं वो दोस्तों मलेशिया द्वारा जो हैं वो जीते गए। इसके अलावा अगर मैं बात करूं रिसेंटली ही जो भारत में दोस्तों जो खेलो इंडिया विंटर ओलंपिक्स हुई थी, गुलमर्ग आपको पता है कश्मीर में हुई थी दोस्तों, गुलमर्ग में, जहां पर सबसे ज्यादा जो पदक हैं वो आर्मी द्वारा जीते गए। तो यहां पर जो है मलेशिया द्वारा जीते गए, वो विंटर गेम्स थी खेलो इंडिया, और ये एशियन ट्रैक साइकिलिंग चैंपियनशिप है, दोनों अलग-अलग हैं। तो दोस्तों ये थे आज के जो है अगर मैं बात करूं सारे के सारे हमारे एमसीक्यूज। तो ये एमसीक्यू वाला सेशन है। अब हम दोस्तों इस हफ्ते के जो हमारे थोड़े डिटेल्ड जो करंट अफेयर हैं वो भी पढ़ लेंगे। जिन बच्चों का सब्र खत्म हो चुका है, जिन बच्चों को आगे नहीं पढ़ना, वो यहाँ पर छोड़ सकते हैं सेशन। लेकिन मैं आपको ये कहूंगा जो छोड़ रहे हैं कि ऐसा नहीं है कि पूरा सेशन एक ही बार में देखें, आप इसे दो बार में भी देख सकते हैं। तो शाम को या कल को, कल संडे ही है तो कल को भी आप इन्हें देख सकते हैं। तो यहां तक अगर आपको विराम चाहिए यहां पर आप छोड़कर आगे जो है कल देख लीजिए। लेकिन अगर आपका पेशेंस है और अगर आप साथ-साथ कोई काम कर रहे हैं जिससे कि आपको लगता है कि भाई मैं एक ही टाइम में दो काम कर सकता हूं, तीन काम कर सकता हूं, फिर देखते रहिए। और दोस्तों रिवीजन अच्छी हो जाती है, बहुत सारी चीजें नई हमें पता लग जाती हैं। तो यहां पर भाई एक मार्च को सबसे पहले तो हमने कल भी पढ़ा था, वर्ल्ड डिफेंस डे होता है, और इस बार इसका जो थीम था वो था honour heroes and promote safety skills, और ये पूरी दुनिया भर में सिविल डिफेंस डे जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है। फिर दोस्तों इंटरनेशनल इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स जो है रिसेंटली ही ये जो है लॉन्च किया गया, और इसमें जो है दुनिया के दोस्तों जो विपो ऑर्गेनाइजेशन है, वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन, इसके द्वारा दुनिया की 55 इकोनॉमीज को जो है वो काउंट किया गया, जिसमें पहला जो स्थान है वो दोस्तों यूनाइटेड स्टेट्स का है, दूसरा यूके का है, तीसरा फ्रांस का है। भारत का स्थान इन 55 इकोनॉमीज में बयालीसवां रहा है। दोस्तों और जो 2022 में भी बिल्कुल सेम टू सेम था। यहां पर याद रखें दोस्तों, ये हम जो बात कर रहे हैं 2024 के एडिशन की बात कर रहे हैं। जिन बच्चों को ना पता हो, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स में चार चीजें जो हैं दोस्तों कानून के हिसाब से कवर करती हैं। कोई भी पेटेंट हो दोस्तों, कि लोग जो है अपने लोगोस को लेकर, कंपनीज को लेकर, अपने आविष्कार को लेकर पेटेंट के प्रति कितने जो हैं वो सजग हैं। इसके अलावा कॉपीराइट्स का, ट्रेडमार्क्स का, ट्रेड सीक्रेट्स का, ये चार तरह के इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी हैं दोस्तों। और इसमें भारत का जो रैंक है वो इस बार जो है फोर्टी सेकेंड जो है वो आंका गया है। इसके अलावा विपो जो ये रैंकिंग प्रोवाइड करती है दोस्तों, इसका जो है एस्टेब्लिशमेंट उन्नीस सौ सतासठ में हुआ था। इसका जो हेडक्वार्टर है वो जिनेवा में है और इसके फिलहाल डायरेक्टर जनरल का नाम है डैरन टैंग जो है इन्हें बोलते हैं। फिर दोस्तों अकाशा एयर जो है भाई, इसको अब जो है इंटरनेशनल फाइनेंस मिनिस्ट्री द्वारा इंटरनेशनल जो है फ्लाइट्स के पर्पज से भी जो है लाइसेंस है दे दिया गया है। खास बात है कि दोस्तों अपनी शुरुआत के बाद बहुत ही कम समय में दोस्तों, कितने समय में अगर हम बात करें तो भाई यहां पर जो है लिखा भी होगा कहीं ना कहीं विच फैसिलिटीज, और दोस्तों सिर्फ 19 महीनों में अपनी शुरुआत के 19 महीने बाद ही अभी तक, क्योंकि ये सिर्फ इंडिया के अंदर ही अपनी सर्विसेज प्रोवाइड कर रही थी, अब 19 महीने के रिकॉर्ड टाइम पीरियड में अंतरराष्ट्रीय लाइसेंस है फाइनेंस मिनिस्ट्री द्वारा इसे दे दिया गया। दोस्तों फिलहाल अकाशा एयर के पास 23 जो है B seven thirty seven max aircraft हैं इनकी फ्लीट में, और ये 20 भारत के शहरों में जो है अपनी उड़ानें भरती है। अपार्ट फ्रॉम कतर दोस्तों, अब आने वाले वक्त में ये कतर, सऊदी अरेबिया, कुवैत, कई सारे देशों में अंतर्राष्ट्रीय अपनी जो है फ्लाइट्स हैं वो भर सकेगी। फिर हमने अभी एमसीक्यूज में भी जिक्र किया था भाई, जो हमारे फॉरेन मिनिस्ट्री द्वारा आचार्य लोकेश मुनि जी को ग्लोबल जैन पीस अवार्ड जो है वो अनाउंस किया गया है। ये सेरेमनी रिसेंटली ही दोस्तों कर्नाटका में जो है भाई आयोजित की गई। कर्नाटका में जो जैन पिलग्रिम है भाई, जहां पर नवग्रह तीर्थ क्षेत्र जो कि हुबली वरूड में है, ये कर्नाटका में है हुबली, वहां पर इसका जो पूरा आयोजन है किया गया, जहां पर हमारे जो जो फॉरेन अफेयर मिनिस्टर हैं एस जयशंकर भी शामिल हुए। फिर हमने बात की थी अभी हमारे जो शिक्षा मंत्री हैं भाई धर्मेंद्र प्रधान, इन्होंने दोस्तों ये स्वयं प्लस प्लेटफॉर्म जिसमें कई सारे मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्स, और ये दोस्तों जो ऑनलाइन कोर्स हैं जिनसे कि भाई जो है सेमीकंडक्टर से जुड़े हुए, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से जुड़े हुए, तो ये कई सारे जो नए प्रोग्राम्स जो हैं बच्चों को उनके बारे में शिक्षा, बच्चों को उनके बारे में अवेयर किया जाएगा इस पोर्टल के ऊपर। इसका पर्पज है कि देश में दोस्तों टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में, एम्प्लॉयमेंट के क्षेत्र में जो है देश जो है वो आगे बढ़ सके।
फिर पेरू ने जो है इमरजेंसी डिक्लेयर की है, क्योंकि दोस्तों डेंगू की वजह से वहां पर बहुत बड़े स्तर पर लोग प्रभावित भी हो रहे हैं और बहुत बड़े स्तर पर लोगों की मृत्यु भी यहां पर हो रही है। तो आप देखें साउथ अमेरिका का जो है ये कंट्री है और आप देखें साउथ पैसिफिक ओशन के साथ इसकी बाउंड्री शेयर होती है। पेरू जो है दोस्तों इस देश का नाम है। फिर साउथ कोरिया का फर्टिलिटी रेट जो है काफी लो रहा और जैसे मैं बता रहा था फाइनेंशियल कॉस्ट बढ़ने के कारण, बच्चों को बड़ा करने का जो खर्च है वो बढ़ने के कारण, कई सारे ऐसे जो है दोस्तों अपना कैरियर जो है वो सही समय पर ना बनने के कारण, मतलब सही समय का मतलब है दोस्तों जितनी जो हमें जरूरत है उस हिसाब से कैरियर नहीं बन रहा जल्दी से, तो ये सारे रीजन माने गए हैं जिसकी वजह से फर्टिलिटी रेट है साउथ कोरिया में काफी जो है कम माना गया आया। दोस्तों इसकी बात देखें तो भाई यहां पर 0.72 जो 2022 में था और भाई उससे पहले वो 0.78 था और इस साल जो उससे भी कम जो है ये जो है वो चला गया। इसके अलावा जापान की बात कर रहे हैं दोस्तों, यहां पर 2023 में और भी बच्चों का जन्म कम हुआ। भाई यहां की जो पॉपुलेशन है ऐसा लग रहा है कि जिस तरह से यहां पर बच्चों की गिनती कम हो रही है दोस्तों, उस हिसाब से अगर हम देखें तो भाई इनकी जो पॉपुलेशन है 2047 तक जो है, माफ कीजिए 2070 तक, 2070 तक इनकी पॉपुलेशन अब के मुकाबले 30% कम हो जाएगी, जो सिर्फ सतासी मिलियन, सतासी मिलियन का लग, का मतलब है दोस्तों जो है लगभग लगभग सिर्फ साढ़े आठ करोड़ के आसपास जो है इनकी पॉपुलेशन है वो रह जाएगी। तो भाई अभी फिलहाल जो साढ़े बारह करोड़ है और वो लगातार कम हो रही है। जापान के प्रधानमंत्री फ्यूमो किशिदा ने जो है दोस्तों बिगेस्ट क्राइसिस जापान फेसेस, इस जो घटना को जो है ये बात कही है कि ये बहुत बड़ा क्राइसिस है जो जापान जो है दोस्तों, जिसको जो है जापान झेल रहा है। फिर वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की तेरहवीं मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस जो है वो यूएई अबू धाबी में जो है दोस्तों इसका आयोजन जो है वो किया गया। और इसमें याद रखें वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में जो है अभी दो कंट्रीज ने जो है ज्वाइन किया है और उन दो कंट्रीज का नाम है कोमोरोस और एक का नाम है तिमोर। याद रखें वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन जिसका निर्माण उन्नीस सौ पचानवे में हुआ था, इससे पहले इस ऑर्गेनाइजेशन का नाम गैट हुआ करता था, जनरल एग्रीमेंट ऑन टैरिफ इसको जो है वो पहले बोला करते थे दोस्तों, general agreement on tariff and trade. और ये जो है काम कर रही थी उन्नीस सौ अड़तालीस से, लेकिन उन्नीस सौ पचानवे में इसका नाम बदल दिया गया। इसका हेडक्वार्टर जो है जनेवा स्विट्जरलैंड में है। फिर दोस्तों रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा भारत के लोगों को फाइनेंशियल लिटरेसी प्रोवाइड की जा सके, इसलिए 26 फरवरी से लेकर 1 मार्च के बीच जो है ये दोस्तों फाइनेंशियल लिटरेसी वीक जो है वो सेलिब्रेट किया गया। इसका थीम था make a right start become financially smart. ये थीम जो है बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखें। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जिसकी शुरुआत 1935 1 अप्रैल को हुई थी आरबीआई एक्ट 1934 के अंडर। फिलहाल दोस्तों जो है इसके जो गवर्नर हैं वो शक्तिकांत दास हैं और इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है।
फिर यूनाइटेड नेशन के former assistant secretary general Lakshmi Murdeshwar Puri, दोस्तों इन्होंने अपनी एक बुक लॉन्च की है जिसका नाम है स्वेलिंग द सन। ये बुक याद रखें और क्योंकि ये बड़ी महत्वपूर्ण है, assistant secretary general of United Nation, ठीक है, तो नाम भी याद रखें, लक्ष्मी मुर्देश्वर इनका नाम है और ये बुक का भी आपको याद रखनी पड़ेगी। फिर दोस्तों हम बात करेंगे वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल की। Sachin Jain CEO of India World Gold Council, और जो वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल के जो सीईओ के तौर पे एक और भारतीय दोस्तों सचिन जैन की जो है वो नियुक्ति की गई है। फिर उत्तराखंड जो है, मैं आपको बता रहा था कि भाई तीसरा ऐसा स्टेट बन गया है कि भाई जो राइटर्स ने, जो जो दंगाइयों ने किसी भी तरह की जो दोस्तों वहां पर पब्लिक प्रॉपर्टी को डैमेज किया है तो उसका पैसा उन्हीं से वसूला जाएगा। इससे पहले उत्तर प्रदेश और हरियाणा, माफ कीजिए पहले मैंने असम कहा था गलती से, तो यहां पर हरियाणा करेक्ट कर लीजिए। यूपी और हरियाणा ऑलरेडी इस तरह के एक्ट जो है दोस्तों पास कर चुके हैं और अब जो है Uttarakhand public and private private property damage recovery bill द्वारा जो है दोस्तों इसे उत्तराखंड में भी लागू जो है वो कर दिया है। भारत की पहली देश के अंदर ही बनी हुई indigenous green hydrogen fuel cell से दोस्तों ये फेरी बोट है, इसकी शुरुआत हुई है। मतलब हाइड्रोजन फ्यूल से जो है ये चलेगी दोस्तों। और ये जो है जो है दोस्तों अगर हम बात करें, प्राइम मिनिस्टर इनोग्रेटेड the Chidambaram port. और दोस्तों जो है कल वैसे मैंने इसको आपको याद होगा, ये उसको मैंने आपको न्यूज़पेपर की कटिंग से भी पढ़ाया था। यहां पर जो है अगर हम बात करें, ये केरला में दोस्तों इसको जो है शुरू किया जाएगा। जीरो एमिशन है, zero noise and energy efficient है। यहाँ पर जगह का नाम नहीं लिखा। और India first hub port including a desalination plant hydrogen production inaugurate, लेकिन ये केरला में है दोस्तों, केरला तमिलनाडु में इसकी शुरुआत जो है वो की गई है। और इसका जो पर्पज है अगर आप देखें दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ एक सफारियों को एक जगह से दूसरी जगह लेकर जाना ही नहीं, अगर आपको याद हो हमने पढ़ा था कि ये 50 से ज्यादा सवारियों को लेकर जा सकती है और एसी है दोस्तों, एयर कंडीशनड है और जो है इसमें पानी को जो है उसका खारापन खत्म किया जा सकता है और दोस्तों जो है हाइड्रोजन प्रोडक्शन भी की जा सकती है। ये सारी फैसिलिटीज जो है इसमें वो दी जो है दी गई हैं। और यहाँ पर दोस्तों तमिलनाडु, ये मैं माफ कीजिए केरला कहा था, तमिलनाडु में ही जो चिदम्बरम पोर्ट है वहां पर जो है इसे जो है वो लॉन्च किया गया है। फिर भारत ने अपने चार पायलट सेलेक्ट कर लिए हैं, भाई उनके नाम देख लें, बड़े इंपॉर्टेंट हैं। प्रशांत बालाकृष्णन अय्यर, अजीत कृष्णन, अंगद प्रताप, शुभांशु शुक्ला, जो कि जो अगले साल 2025 में गगनयान जिसमें स्पेस की यात्रा दोस्तों जो है की जाएगी, तो ये भारत के पहले मैंड जो मिशन के लिए ये तैयार हैं। इस साल जो है पहले रोबोट भेजेंगे जिसका नाम होगा व्योम मित्रा। कुछ बच्चे कंफ्यूज ना हो, राकेश शर्मा भारत के पहले स्पेस यात्री जरूर थे, उन्नीस सौ तिरासी में, लेकिन दोस्तों वो रशिया की एजेंसी रोस्कोस्मोस के तहत गए थे, लेकिन इसरो जो भेजेगा भारत का अपना पहला जो है ऑपरेशन है ये गगनयान जो है वो रहने वाला है। फिर उसके बाद नेशनल साइंस डे जो है 28 फरवरी को सेलिब्रेट किया गया। इस साल उसका जो थीम था वो था इंडिजीनियस टेक्नोलॉजी फॉर विकसित भारत जो है उसको थीम जो है दोस्तों दिया गया। फिर भारत के सबसे बड़ी उम्र के अभी इस टाइम लोकसभा में सबसे बड़ी उम्र के जो लोकसभा सांसद थे, चौरानवे साल उनकी उम्र थी, समाजवादी पार्टी के सांसद दोस्तों जिनका नाम है शफीकुर रहमान बर्क, इनकी जो है रिसेंटली ही इनका देहांत हो गया। फिर पाकिस्तानी पंजाब में किसी भी वहां के प्रांत में, प्रोविंस में पहली बार है कोई महिला जो है वो मुख्यमंत्री बनी। और दोस्तों नवाज शरीफ की लड़की मरियम नवाज वहां के पाकिस्तान की जो है वो मुख्यमंत्री जो है वो अब बनी है। हालांकि प्रधानमंत्री के तौर पे वहां पर बेनजीर भुट्टो आज से तीन दशक पहले वो बन चुकी हैं, लेकिन प्रोविंस में मुख्यमंत्री पहली बार महिला वहां पर पहली बार जो है वो बनी है। दोस्तों असम जो है वहां पर जो है भाई यूनिफॉर्म सिविल कोड की तरफ जा रहा है। असम ने भी Muslim marriage and divorce registration act 1935 इसको जो है खत्म किया है। और दोस्तों इसके तहत वहां पर 18 साल के छोटी लड़कियों की शादी या उनका जो डाइवोर्स है पूरी तरह जो है वो बैन हो जाएगा। तो यहां पर यह भी बता दूं, वहां के जो मुख्यमंत्री हैं हेमंत बिस्वा है, और उन्होंने कहा है कि दोस्तों ये जो इसकी वजह से 2026 तक है इसे हम पूरी तरह जो है असम में लागू कर देंगे। फिर नवीदिया नाम की ये जो कंपनी है दोस्तों, इसने भारत के साथ ये एग्रीमेंट किया है कि भारत जो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में जो है पूरी तरह सॉवरन होगा। और दोस्तों ये जो टेक्नोलॉजी है भारत की सुरक्षा को किसी भी तरह से हार्म नहीं करेगी। इसको लेकर जो नवेदिया के जो सीईओ हैं जिनका नाम है जेनसन हुआंग, इनके साथ जो है भारतीय सरकार ने जो है दोस्तों वो एग्रीमेंट किया है। फिर साउथ एशिया का largest immunisation and missile complex ये अडानी ग्रुप द्वारा जो है रिसेंटली ही उत्तर प्रदेश में लखनऊ में जो है इसे लॉन्च किया गया। फिर जीडी बिरला अवार्ड दोस्तों जो कि साइंस में, साइंस टेक्नोलॉजी में एक्सेलेंस के पर्पज से दिया जाता है, वो डॉक्टर अदिति सेन को जो है 2023 के लिए जो है दोस्तों इसके लिए चुना गया। फिर अल्जीरिया जो कि एक अफ्रीकन कंट्री है, दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी मस्जिद, आप तस्वीरें देख सकते हैं, इसको दोस्तों रिसेंटली इनोग्रेट किया और इसका नाम है दजामा अल दजाजीर, दजामा अल दजाजीर। वैसे दुनिया की सबसे बड़ी जो मस्जिद है वो मक्का में मस्जिद अल हराम है और दूसरी सबसे बड़ी मस्जिद है मदीना में अल मस्जिद अन नबावी, और ये दुनिया की तीसरी बड़ी जो है मस्जिद है वो होने वाली है। इसके अलावा स्पेस एक्स दोस्तों प्राइवेट कंपनी है, एलन मस्क की कंपनी है, एलन मस्क की गाड़ियों की टेस्ला, इंटरनेट की स्टारलिंक और दोस्तों ट्विटर जिसे हम एक्स बोलते हैं, और स्पेस को लेकर जो है ये इसने दोस्तों इंडोनेशिया का एक सैटेलाइट मरहापुती 2 जो है रिसेंटली ही लॉन्च किया है और ये 300वां सक्सेसफुल मिशन है फाल्कन 9 रॉकेट का जो कि स्पेस एक्स द्वारा किया गया। फिर इसका जिक्र हम काफी बार कर चुके हैं दोस्तों, होमोसेप एटम जो कि जो है सीवरेज वगैरह साफ करने के पर्पज से जो रोबोट जो है आईआईटी मद्रास ने बनाया है, और वहां पर बच्चों का एक इनिशिएटिव है सोलिनास, सोलिनास नाम के इस जो है इनिशिएटिव द्वारा जो है होमोसेप एटम को डेवलप किया गया। फिर फिल्म सर्टिफिकेशन फैसिलिटी ऑफिस जो है चंडीगढ़ में इसको जो है दोस्तों ओपन किया गया है। यहां पर याद रखें जो भारत का central board of film certification है ये सिनेमाटोग्राफी एक्ट उन्नीस सौ बावन के तहत इसका निर्माण किया गया था। ये एक स्टैच्यूटरी बॉडी है। स्टैच्यूटरी बॉडी का मतलब है जिसको कि पार्लियामेंट द्वारा पास किए गए किसी कानून के तहत जो है वो पावर जो है वो मिलती है। फिर हमने बात की लोफ्टिया ईटन की, नामीबिया का यह प्लेयर रिसेंटली ही तैंतीस गेंदों में शतक लगाकर आज तक के क्रिकेट का सबसे तेज जो है शतक इसने लगाया है। फिर खेलो इंडिया विंटर गेम्स का जिक्र हम कर चुके हैं जिसमें आर्मी ने सबसे ज्यादा मेडल जीत के है दोस्तों इन्हें जीत लिया है। भारत के नए जो लोकपाल हैं उनका नाम अजय मानिक राव खानविलकर है दोस्तों, ऑलरेडी बता चुका हूं। और ये जो लोकपाल एंड लोकायुक्त बिल दोस्तों जो दो हज़ार ग्यारह में पास हुआ था, बाद में दो हज़ार तेरह में दोस्तों जो है ये पहली बार जो है इसकी नियुक्ति हुई थी। और फिलहाल जो है अगर हम बात करें जो टेम्परेरी तौर पे जो काम कर रहे थे वो कर रहे थे प्रदीप कुमार मोहंती दोस्तों, क्योंकि दो हज़ार बाईस में जो है पीसी जो घोष जो कि जो है पहले लोकपाल थे, उसके बाद परमानेंटली किसी की नियुक्ति नहीं की गई थी। अब परमानेंट नियुक्ति जो है वो कर दी गई है अजय मानिकराव खानविलकर की, बड़ा महत्वपूर्ण नाम है। और यहां पर याद रखें दोस्तों इनको जो है पांच वर्ष या फिर सत्तर वर्ष तक है ये काम कर सकते हैं, चाहे सत्तर उम्र हो या मैक्सिमम पांच साल तक ये काम कर सकते हैं। और इनको लोकसभा के speaker, leader of opposition, prime minister और दोस्तों इन तीनों और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया चारों द्वारा मिलकर जो है इसे सिलेक्ट किया जाता है और राष्ट्रपति जी द्वारा इसे जो है वो अपॉइंट किया जाता है। फिर वंतारा का जिक्र ऑलरेडी कर चुके हैं। अनंत अंबानी जो मुकेश अंबानी के लड़के हैं उनका ये प्रोजेक्ट है तीन हजार एकड़ में एक एनिमल रेस्क्यू सेंटर जो है वो जामनगर में दोस्तों इसकी शुरुआत है वो की गई है। फिर जो है भाई भारत का सेकंड स्पेस पोर्ट दोस्तों, जैसे भारत में अभी जो हमारा श्रीहरिकोटा है वहीं से सैटेलाइट्स को लॉन्च किया जाता है जिसका नाम सतीश धवन स्पेस सेंटर है। लेकिन अभी ये जो तमिलनाडु में एक जगह है कुलाशेखरापत्तिनम, यहां से भी कुलाशेखरापत्तिनम से भी जो है अब सैटेलाइट जो है लॉन्च किए जाएंगे। दो साल का समय है दोस्तों और नौ सौ पचास करोड़ की लागत से इस पूरे सैटेलाइट सेंटर को, सैटेलाइट पोर्ट को जो है वो उसका निर्माण है वो किया जाएगा। फिर नाइटहुड का सम्मान पाने वाले पहले भारतीय सुनील भारती मित्तल हैं, जो पहले भारतीय जो चार्ल्स किंग थ्री से जो है ये सम्मान जो है वो हासिल करेंगे। ये जापान, ये यूके के सबसे बड़ा जो है नागरिक सम्मान है दोस्तों जो किसी भी व्यक्ति को दिया जाता है। हंगरी के दोस्तों नए जो प्रेसिडेंट बने हैं उनका नाम तमोस तमास सुलियोक है। साथ ही साथ जो तु, एक कंट्री है तुवालू, छोटा सा आइलैंड है, उसके नए प्रधानमंत्री का नाम है फलीती तियो। ये दोनों याद रखें, ये बड़े इंपॉर्टेंट हैं। फिर 27 फरवरी को वर्ल्ड एनजीओ डे जो है दोस्तों वो सेलिब्रेट है किया जाता है। दोस्तों जो अश्विन है रिसेंटली ही अपने चौथे टेस्ट मैच में उन्होंने भारत में सबसे ज्यादा विकेट का रिकॉर्ड अनिल कुंबले का तोड़ दिया। इससे पहले अनिल कुंबले ने भारत में 350 विकेट लिए थे, लेकिन इस रिकॉर्ड को तोड़ दिया है रविचंद्रन अश्विन ने। और दोस्तों सबसे ज्यादा पाँच विकेट लेने का जो रिकॉर्ड है उसमें भी जो अरविंद अश्विन है उन्होंने कुंबले का जो रिकॉर्ड है तोड़ दिया। दोस्तों उन्होंने पाँच विकेट जो है अब 27 बार जो है लिए हैं और कुंबले ने पाँच विकेट हॉल में 25 बार जो है वो जो है हासिल किया था। वैसे दुनिया में सबसे ज्यादा विकेट का रिकॉर्ड है दोस्तों मुरलीधरन, जिसने 800 विकेट लिए हैं। याद रखें मुरलीधरन की बायोग्राफी का नाम भी 800 ही है। फिर जो है हम बात कर रहे थे सोलर बैटरी प्रोजेक्ट की, और भारत ने दोस्तों छत्तीसगढ़ के रजनांद जो है रजनांद राजनांदगांव, मैं उस टाइम भी बता रहा था आपको एमसीक्यूज के टाइम भी, इस जगह का नाम बड़ा इंपॉर्टेंट है। और ये solar energy corporation of India द्वारा दोस्तों जो है भारत की largest solar battery energy storage system launch किया है। छत्तीसगढ़ में राजनांदगांव में जो है इसको इनोग्रेशन है वो किया गया है। फिर पंकज उधास गजल सिंगर, इनका भी रिसेंटली देहांत हुआ है, आपको बता दूँ। इसके अलावा दोस्तों जो है भारत के रेडियो पर बड़े स्तर पे काम करने वाले ब्रॉडकास्टर अमीन सयानी, उनका भी देहांत हुआ है। फिर नारी फाल्कन, ये बहुत भारत के बहुत बड़े वकील थे, उनका भी रिसेंटली ही वो देहांत हुआ है। फिर वर्ल्ड दोस्तों फिलीपींस जो है वो आपको बताया था कन्वेंशन नंबर 190 के तहत जो है भाई अपने जो वर्क प्लेस पर वायलेंस एंड हरासमेंट को लेकर जो है शिकायत कर सकते हैं, तो ये कानून पास करने वाला एशिया का पहला जो कंट्री जो है दोस्तों वो बना है। फिर नरेंद्र मोदी जी ने दुनिया की सबसे बड़ी ग्रीन स्टोरेज स्कीम पूरे भारत में अगले पाँच वर्षों में दोस्तों जो है वो सात सौ लाख मैट्रिक टन अनाज, गेहूँ जो है अनाज है या कोई भी किसी भी तरह का अनाज है, चावल है, उसको जो है दोस्तों अच्छे से स्टोरेज करने के पर्पज से इसका निर्माण किया जाएगा। इस पे सवा लाख करोड़ का खर्चा आएगा और दोस्तों इसको जो है सहकार से समृद्धि प्रोग्राम के तहत जो है इसको लॉन्च जो है किया जाने वाला है। फिर जीईएफ की नई जो है जो चेयरमैन होंगी वो दोस्तों गीता बत्रा होंगी। ग्लोबल एनवायरनमेंट फैसिलिटी। फिर राष्ट्रपति भवन में पर्पल फेस्ट का आयोजन किया गया अमृत उद्यान में, जिसका पहले नाम मुगल गार्डन हुआ करता था। दोस्तों ये सारा का सारा ये जो पर्पल फेस्ट है दिव्यांग बच्चों द्वारा किया गया। याद रखें हर साल गोवा में भी एक पर्पल फेस्ट का आयोजन जो है फरवरी महीने में किया जाता है, लेकिन ये स्पेसिफिक दिव्यांग बच्चों द्वारा किया गया। जैसे एक मिट्टी कैफे सुप्रीम कोर्ट में जो है ओपन हुआ था, वो भी दिव्यांग बच्चों ने ही उसकी जो है शुरुआत है दोस्तों की थी।
फिर अतुकुल पोंगल फेस्टिवल केरला में आयोजित किया जाता है और दोस्तों ये उत्कुल भगवती टेंपल जिसको सबरीमाला ऑफ वुमेन भी कहते हैं, जहां पर हर साल ऐसा कहा जाता है कि 25 लाख से ज्यादा वुमेन जो है इसमें वो पार्टिसिपेट जो है करती हैं। 2009 में जो है दोस्तों ये गिनीज बुक रिकॉर्ड बना था जब इतनी महिलाओं ने इसमें पार्टिसिपेट किया था। फिर सवेरा प्रोग्राम, ताकि जो ब्रेस्ट कैंसर का अर्ली डिटेक्शन हो सके, इसलिए हरियाणा गवर्नमेंट ने जो मेदांता हॉस्पिटल के साथ मिलकर ये प्रोग्राम जो है दोस्तों वो लॉन्च किया है। भारत ने दोस्तों जब पाकिस्तान के साथ इंडस वाटर ट्रीटी 1960 की थी तो उस समय जो है ये बात कही गई थी कि रावी सतलुज ब्यास का पानी भारत के पास रहेगा, झेलम चिनाब और इंडस का पानी जो है पाकिस्तान के पास रहेगा। लेकिन अभी भी ये पानी फ्लो की वजह से पाकिस्तान जा रहा है। लेकिन रिसेंटली ही दोस्तों पठानकोट में शाहपुर कांडी बैरेज, ये जो डैम बनाकर दोस्तों ये पाकिस्तान के पास जाने वाला पानी रावी का, उसको जो है कश्मीर की तरफ मोड़ दिया है ताकि कश्मीर में लोगों को पानी की अवेलेबिलिटी मिले, वहां पर अच्छी खेती हो सके। और दोस्तों इसके तहत जो है भाई पाकिस्तान, क्योंकि ट्रीटी में ये साफ लिखा था तो कोई भी हमारे खिलाफ कदम जो है वो नहीं उठा सकता। फिर वर्ल्ड मोबाइल कांग्रेस स्पेन के बार्सिलोना में आयोजित की गई दोस्तों, जिसका थीम था फ्यूचर फर्स्ट और सब थीम था humanising AI 5G and beyond, connecting everything, manufacturing DX, game changers and our digital DNA, इसका जो है सब थीम कहा गया। फिर दोस्तों गुजरात के द्वारका में जो है सुदर्शन सेतु, सुदर्शन सेतु जो है ताकि द्वारकाधीश टेंपल जो कि समंदर के अंदर है उसके दर्शन जो है दोस्तों अच्छे से दिन रात किए जा सकें। फिलहाल जो श्रद्धालु थे बोट के जरिए ही वहां पर जाया करते थे। दोस्तों ये जो सुदर्शन सेतु है ये 27.20 मीटर वाइड और ढाई मीटर, 2.5 मीटर वाइड है और दोस्तों इसकी जो लंबाई है वो 2.3 किलोमीटर लॉन्ग है, जो कि लगभग उन्नीस नौ सौ उन्यासी करोड़ रुपए की लागत से इसका निर्माण किया गया है। और दोस्तों ये अगर हम बात करें साथ ही साथ जो है मोदी जी वहीं पर द्वारका की जो नगरी जो समंदर में जा चुकी है पूरी, उसके दर्शन करने के पर्पज से दोस्तों स्कूबा डाइविंग भी इस हफ्ते जो है करते हुए दिखाई दिए। फिर दोस्तों एक जो है क्रूज की जर्नी, क्रूज बड़ा शिप हम जिसे हम बोलते हैं दोस्तों, स्टैच्यू ऑफ वननेस जो कि मध्य प्रदेश में है, जो कि आदि शंकराचार्य जी का स्टैचू है, और स्टैच्यू ऑफ यूनिटी जो गुजरात में है। तो दोस्तों इनके बीच का 130 किलोमीटर का जो सफर है, एक अच्छा छुट्टी, अच्छी हॉलिडे दोस्तों ये जो क्रूज जर्नी है जो आयोजित की जाएगी, सफर के तौर पे भी लोग इसका इस्तेमाल कर सकेंगे। और ये याद रखें दोस्तों ये जो है स्टैच्यू ऑफ यूनिटी गुजरात में है और स्टैच्यू ऑफ वननेस मध्य प्रदेश में खांडवा डिस्ट्रिक्ट में है दोस्तों। और आदि शंकराचार्य की 108 फीट लंबी जो है ये स्टैचू है। वैसे दुनिया के सबसे बड़े स्टैचूज की बात करें तो ये रिकॉर्ड भी भारत के नाम है, जो वल्लभ भाई पटेल के एक सौ बयासी मीटर जो है दोस्तों ऊंचा जो स्टैचू है, ये दुनिया का सबसे बड़ा स्टैचू है। फिर मध्य प्रदेश ने बच्चों के ऊपर बैग का प्रेशर ना हो तो बैगलेस इनिशिएटिव है दोस्तों शुरू किया है और एक से बारहवीं क्लास तक के बच्चों के लिए। फिर दोस्ती 16 नाम की एक्सरसाइज रिसेंटली ही मालदीव में भारत, श्रीलंका और मालदीव के बीच है दोस्तों आयोजित की गई।
दोस्तों फिर लद्दाख में पेंगोंग जो लेक है, जो आपने थ्री इडियट मूवी में भी देखा होगा, तो तो वहां पर जो है आपने देखा होगा कि इसका दोस्तों मैराथन जो है रिसेंटली आयोजित किया गया, जिसमें भगवान सिंह और महेश खुराना ने जो है उस इस दोस्तों जो 42 किलोमीटर लेक को का जो लेक मैराथन है इसको पूरा का पूरा जो है कंप्लीट किया। फिर उसके बाद अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत में जो टेक्स्ट टेक्सटाइल फेस्ट, भाई कपड़ा उद्योग कैसे और बेहतर, कैसे टेक्नोलॉजी से भारत को जो है इसमें एक्सपोर्टर बन सके बड़े स्तर पे, इसको लेकर टेक्सटाइल फेस्टिवल दिल्ली के भारत मंडपम जो है दोस्तों जो जो वहां पर जो बहुत बड़ा एग्जीबिशन सेंटर है वहां पर आयोजित किया गया, जहां पर लास्ट ईयर जी ट्वेंटी भी की गई थी। और इसका जो है थीम देखें, फार्म टू फाइबर, मतलब जो दोस्तों कपड़ा बने, फिर फैक्ट्री में जाए, फिर फैशन और फिर फॉरेन। तो ये जो है बात है नरेंद्र मोदी जी ने यहां पर की। दिल्ली में इसका आयोजन किया गया और कुछ भारत मंडपम और यशोभूमि में भी कुछ इसके आयोजन जो है वो किए गए थे। दुनिया भर के बहुत सारे टेक्सटाइल इंडस्ट्री से जुड़े जो जो है दोस्तों पार्टनर्स हैं, उन्होंने इसमें हिस्सा लिया। फिर दोस्तों एक जो है रिसर्च के दौरान दुनिया के सबसे पॉपुलर जो लीडर हैं वो नरेंद्र मोदी जी जो हैं वो आंके गए हैं। फिर उसके बाद जो है दोस्तों अगर हम बात करें इंडिया का, India US strategic and partnership forum, इसके चेयरमैन के तौर पे सलील पारिक, जो कि इससे पहले इंफोसिस में भी जो है डायरेक्टर के तौर पे काम कर चुके हैं, उनकी जो है नियुक्ति की गई है। अमेरिका की एक कंपनी है जिसका नाम है ओडिसस। दोस्तों ओडिसस दुनिया की पहली प्राइवेट कमर्शियल कंपनी है जो कि चंद्रमा के ऊपर जो है दोस्तों अपना सैटेलाइट है, अपना जो है दोस्तों वो लैंड करवा चुकी है। इससे पहले अगर हम बात करें भारत, चाइना, रशिया, अगर अमेरिका गए हैं तो दोस्तों वो सरकारी कंपनियां गई हैं, लेकिन प्राइवेट कंपनी पहली बार है दोस्तों फर्स्ट कमर्शियल स्पेसक्राफ्ट जिसने ये काम करके दिखाया है। फिर इस हफ्ते वुमेन प्रीमियर लीग की भी शुरुआत हो चुकी है दोस्तों, और आपको पता है कि इस महीने में, मार्च के महीने में 22 तारीख से जो है इंडियन प्रीमियर लीग जो मेल्स हैं उसकी भी शुरुआत जो है वो हो जाएगी। फिर दोस्तों दुनिया में पहली बार हुआ है कि पिच क्यूरेटर, जो पिच के बारे में जो है जिसने बनाया है, जानकारी देता है, एक महिला है वुमेन प्रीमियर लीग में दोस्तों, ये काफी चर्चा में रही, जैकिंथा कल्याण जो है इनका जो है वो नाम है। और दोस्तों इसी के साथ जो है आज का ये सेशन समाप्त हो रहा है। उम्मीद करूंगा सारा सेशन जो है आपको अच्छा लगा होगा, और सेशन थोड़ा लंबा भी है क्योंकि पूरे हफ्ते के करंट अफेयर में तो लंबा होएगा ही। तो दोस्तों फिर भी अगर आपको लगता है कि कोई सजेशन आप दे सकते हैं जिससे एक करंट अफेयर और बेहतर हो सके तो आप हमें जरूर दें। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच।